इस्राइल गाजा युद्ध में अब पर्माडू बम की एंट्री हो गई है। इस्राइल गाजा की पूरी आबादी को किस तरीके से खाक कर देगा। करीब साढ़े तीन सो पर किलोमेटर लंबी पट्टी अब पूनी पट्टी बनने वाली है। और इसी दिए इस्राइल की प्रधान मंत्री बॉलेट प्रूप का बच पहन कर खुप आर्मी के कैंप में पहुँच गया। नीतर याहू इस्राइल के सानिकों से मिले, कमांडर से मिले और उनसे कहा कि युद्ध की तयारी पूरी कर लो। महा समर का वक्त आ गया है। अब अगले चरण में घाजा पट्टी के अंदर खुश कर हमास को चुन-चुन कर मारने की बारी आ गई है। हमास के ऐसी वक्त में इस्राइल से बंगा लिया है जब इस्राइल में फिलिस्तीनों के लिए सबसे जादा खतरनाक शप्स प्रधान मंत्री के रूप में काम कर रहा है। और यही इस वक्त नजर भी आ रहा है। प्रतिशत महिलाएं और बच्चे हैं। घाज़ा पट्टी के हालात इस वक्त ये हैं कि घाज़ा पट्टी के अंदर 35,000 फिरिस्तीनी सिर्फ एक अस्पताल अल-शपा में शरण दिये हुए है। और उन्हें उमीद है कि इसरेल यहां पर एर बॉम्मी नहीं करेगा। क्योंकि ये एक अस्पताल है लेकिन अगर यहां भी हमास ने अपना अट्टा बना लिया तो फिर क्या होगा। ये इसरेल ही तै करेगा। फिल्हा यूक्रेन को बंबारी करके और मिसाइलों पर मिसाइले वरसा कर लगु लुहान करने वाले पुत्र घाजा पट्टी के दर्ग से तड़ रहे है। साथ अक्टूबर को जब इसरेल पर हमास ने आतंकवादी हमला किया था। करीब अन्तालीस घंटे तक पोथन शुक्ती साथे रहे। उनका कोई वायान सामने नहीं आते। लेकिन हमने के दू दन बाद पोथन ने बेहतर रणनेती खमला करते हुए अमेरिका पर के निशाना साथ कि अमेरिका के मिडिल इस्ट पॉलिसी पेल हो गई है। किश executive कोज है की एझ लयोग के वाया इपारी टाया जवाना वह चार्वा की कि अचना को कि यह वीम इुवरे उनका को अरया का इक्श ओन पॉलिसी पोरा उनок वहाला ऊा जीनमने ब लिच नहीं, के पज़ बतो है को है, के अर बन्पों वहाय आप ह Dise động СОНО इस्राइल और हमास के इस्यूद में एक बड़ा सीक्रेट किरदार रूस का भी है एक तरफ सौदी अरब और इस्राइल के बीच समझोता खटाई में पड़ गया है तो दूसरी तरफ अरब के इसलामिक देशों में अमेरिका के खिलाब नफरत भड़ा कुठिया लेपनन में हजारों लोग सटकों पर उतर करे इस्गेल के खिलाप नारे लगा रहे हैं जॉर्डन में सत्तर हजार लोग अमान में उस वक्त सटकों पर उतर आए जब अमेरिका के विदेश मंत्री एंटनी प्लिंकर जॉर्डन में ही मौजूद थे इसी तरह तुर्की में भी जम कर विरोध प्रदर्शन हुए है एजिप्ट में भी ये आग सुलकी हुई है और इसी लिए अमेरिका के विदेश मंत्री को मेहनत करनी पड़ रही है मिडेलीस्ट में भागा दोड़ी करनी पड़ रही है जोर्डर, कदर, साओधी अरब और संयुक्त अरब अमिरात के दोरे पर अमेरिका के विदेश मंत्री एंटिनी बलिंकन जा चुके है और अब एक कदम आगे बढ़ाते हुए बेहद कूट मेतिक तरीके से पोतिन ने इस्रेल पर निशाना साथ देवे कहा है कि इस्रेल पर हमला हुआ है हमला जरूर गलत है लेकिन घाजा पट्टी पर अंधा दुन बंबारी भी गलत है उस नहीं कनेशना तको बेस्प्रेचिदेटने अटाके कोड़े इस्टोरी ने बुल ये ने तोलके पो मस्टाब मोई पा पहारु इस्पलनें पो झाल बहुतो को बहुत है फैं न एक है टो को भी ज़िए पाहometer पुतिन ने घाजा पट्टी में जारी बंबारी और घेराबंदी की दुलनान लेनिंग्राद की जंक से कर दी है लेनिंग्राद का युद बहुत कूर युद था जो जर्मनी के हिटलर और हूस के स्टालिन के बीच हुआ था लेनिंग्राद का युद दूसरे विश्युद का सबसे एहम युद था जिसमें 15 लाख लोगों की मौत का अनुमान है लेनिंग्राद का युद एतना भयानक था कि जब ये युद शुरू हुआ था तब लेनिंग्राद के आबादी 35 लाख थी और युद के बाद यहां सिर्फ 7 लाख लोग ही जिन्दा बचे बहुत सारे लोग पलायन भी कर गये थे फिर भी ये अनुमान है कि इस जंग में दोनों तरफ के सैनिक और नागरिकों को मिला कर 15 लाख लोगों की मौत हुई थी हैं बहुते इस बहुती हैं मेरी ने बहुब हैं वे नने वहां कुल मिला कर पोतिन का इशारा ये है कि अगर घाजा पट्टी का योद्ध नहीं रुका तो इसमें लाखों मौते हो सकती है यही वज़ा है कि पोतिन ने इसरायल के प्रधान मंत्रे बेनमिन नेतन्याहु को जेतावनी दिये कि घाजा में नागरिकों को कम से कम नुकसान पहुचाया जाए इतना ही नहीं ये बिलकुल साफ नजर आ रहा है कि इसरायल के मुद्दे पर भी चीन और रूस का एक गड़बंधन नजर आने लगा है क्योंकि अब चीन के विदेश मंत्री वांग यी ने भी बिलकुल साफ कर दिया है कि घाजा पर इसरायल की बंबारी अब आत्मुरक्षा के दायरे से बाहर निकल चुकी है इसरायल को अब घाजा को सामुहिक सजा देना बंद करना चाहिए यानि कि अब देखा जाये तो दुनिया लगातार रूस और अमेरिका की अगवाई में दो हिस्सों में बढ़ती होई देख रही है एक तरफ रूस के नेत्रितों में वो देश हैं जिनका कहना है कि अब इसरायल को घाजा पट्टी पर हमले बंद करने चाहिए और दूसरी तरफ अमेरिका के नेत्रितों में यूरप के कई देश हैं जो ये मानते हैं कि हमास से खुखार आतंकवादी संगटन है और अब उसको उसकी कर्थूतों की सजा देना इसरायल का कर्थव्या और अधिकार है यूरोपियन यूनियन की प्रेसिडेंट और सूला गौन ने भी इसरायल के ब्रदान मंतरी से मुलाकाद की है और उनके बीच हुई बाच्चीत काफी हैं है क्वद्ब जब लगोज चेफर ाजड है और अधिके यिन क्वफर अजर अधिक निए में प्रेकिन चाहट को लागोड़ मिन from their families, taken hostages, even Holocaust survivors. Over 1,300 human beings were murdered by barbaric terrorists of Hamas against Israel. They aimed to eradicate Jewish life from the land and they took action. I appreciate the expression of support that you gave now and in the recent days on the fact that so many European countries have stood with us and shoulder to shoulder, जॉर्डन के बादशाँ अब्दुल्ला द्विते भी इस पूरे युद्ध को लेकर काफी जादा परिशान नजर आ रहे हैं उनके सामने चुनौती ये है कि अगर कहीं वेस्ट बैंक वाले फिलिस्तीन के अंदर भी युद्ध का शोर उठा तो इसका बड़ा असर जॉर्डन पर पढ़ने वाला है ये मैप जरा ध्यान से देखिए फिलिस्तीनियों का कबजा फिलहाल दो जगों पर है पहला वेस्ट बैंक जो येरुशलम के आसपास का इलाका है और दूसरा गाजा पट्टी जॉर्डन के बाद शा को ये डर है कि अगर गाजा में हमास ने युद्ध शुरू किया तो फिर वेस्ट बैंक के अंदर से भी हमास के लोग इसरेल के खिलाफ युद्ध छेड़ सकते हैं साथ अक्टूबर के बाद से ही इस पूरे इलाके के अंदर तनाओ है और वेस्ट बैंक में भी इसरेली सेना की कारवाई में लोग मरे हैं इस वक्त वेस्ट बैंक के अंदर हालात ये है कि यहां महंगाई बहुत जाड़ा बढ़ गई है क्योंकि लोग भारी मात्रा में खाने पीने का सामान लंबे समय तक के लिए एकठा कर रहे हैं जॉर्डन को अपनी जनसंख्या के अंदर असंतुलन का खत्रासत आ रहा है दरसल जॉर्डन के कुल आबादी करीब एक करोर है और इन में से दस लाथ लोग फिलिस्तिनी शरणाप्ती है यानि जॉर्डन की दस फीजदी आबादी फिलिस्तिनी है जब इस्राइल और फिलिस्तिन का यूद हुआ तो फिलिस्तिन के लोग बतोर सर्णाप्ती जॉर्डन चले गए और वहां से कभी नहीं लटे अगर ऐसा फिर होता है तो जॉर्डन की जनसंख्या का असंतुलन फिर बिगड जाएगा और बढ़ भी जाएगा और यही वजह है कि जॉर्डन भी सौधी अरब और यूएई के साथ मिलकर किसी तरह शांती के स्थापना की पोशिश में जुटा हुआ है